हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का mjt education में। दोस्तों आज है 10 मई। आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे 10 मई 2023 के मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के क्वेश्चंस के बारे में। वीडियो अगर पसंद आएगी तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, जिससे आने वाली वीडियोज का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। चलिए क्विकली रिवीजन करेंगे सबसे पहले कल के करंट अफेयर का, उसके बाद आज की तरफ बढ़ेंगे। 8 मई को वर्ल्ड रेड क्रॉस डे मनाया गया, साथ ही साथ विश्व थैलीसीमिया दिवस भी मनाया गया। मैड्रिड ओपन का खिताब एक बार फिर से जीत लिया है कार्लोस अल्कराज ने। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह जी ने चंडीगढ़ में देश का पहला आईएएफ यानी इंडियन एयरफोर्स का हेरिटेज सेंटर का उद्घाटन किया है। और वहीं केंद्रीय मंत्री नित्यानंद ने मेघालय में दावकी भूमि बंदरगाह का उद्घाटन किया। के के शैलजा जो कि केरल की पहली ये महिला रह चुकी हैं स्वास्थ्य मंत्री, इन्होंने अभी हाल ही में my life as a comrade नाम की आत्मकथा अपनी लॉन्च करी है। एक्सेंचर इंडिया के प्रबंध निदेशक बन गए हैं अजय विज। और अभी 36 वर्षों के बाद भारतीय नौसेना का लैंडिंग पोत आईएनएस मगर सेवा मुक्त किया गया। मियामी F1 grand prix इसको जीत लिया है मैक्स वर्स्टेपन ने, ये रेडबुल के खिलाड़ी हैं। और अभी उत्तराखंड राज्य की पुलिस ने एक विशेष अभियान चलाया है, ऑपरेशन मर्यादा। 17.37 मीटर की लंबी छलांग लगाकर ट्रिपल जंप में जंप में एक नया रिकॉर्ड बना दिया है प्रवीण चित्रवेल ने। ये टॉप 10 करंट अफेयर के क्वेश्चन थे कल की वीडियो से, जिनका आपने किया क्विकली रिवीजन। अब आज की करंट अफेयर हम लोग देखेंगे और डिटेल में देखेंगे, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन है आज का, फिक्शन के लिए 2023 का पुलित्जर पुरस्कार किसे दिया गया? तो दोस्तों पुलित्जर पुरस्कार 2023 की घोषणा हो चुकी है, अनाउंसमेंट हो चुकी है। पुलित्जर पुरस्कार ये पत्रकारिता और साहित्य के क्षेत्र में दिया जाता है, पत्रकारिता और साहित्य के क्षेत्र में दिया जाता है, ठीक है ना, साहित्य के क्षेत्र में दिया जाता है। अमेरिका का इस सेक्टर में दिया जाने वाला सबसे बड़ा पुरस्कार माना जाता है। तो अभी फिक्शन के लिए दो को दिया गया है ये पुरस्कार, किसे किसे? बारबरा किंग सॉल्वर को और हर्नान डियाज को। तो उपरोक्त दोनों यहाँ पर आप लगा देंगे ऑप्शन, इन दोनों को फिक्शन के लिए दिया गया है। चलिए मैं आपको पूरी लिस्ट दिखा देता हूँ। तो देखो पुलित्जर पुरस्कार यहाँ पर पहले देख लो आप आर्टिकल, न्यूयॉर्क टाइम हर बार जीतता है, इस बार भी जीता है। इसके अलावा क्योंकि इसमें बहुत सारी कैटेगरी में दिया जाता है, सोलह से सोलह से सत्रह अठारह कैटेगरी में, कभी कभी बीस बाईस कैटेगरी में दिया जाता है ये पुरस्कार, तो इस बार भी दिया गया है। यहाँ पर देखो जैसे पब्लिक सर्विस के लिए एसोसिएटेड प्रेस को दिया गया है। एसोसिएटेड प्रेस अभी आपको याद हो कुछ दिन पहले एक और सम्मान पाया हुआ था, ठीक है, ये यूक्रेन की एक संस्था है। ब्रेकिंग न्यूज रिपोर्टिंग के लिए staff of the Los Angeles Times को, लॉस एंजल्स जो टाइम्स है, जो वहाँ का एक रीजनल अखबार है कह सकते हैं, उसको मिला है। इन्वेस्टिगेटिव रिपोर्टिंग के लिए वॉल स्ट्रीट जर्नल को, ये भी एक आ, समाचार पत्र एजेंसी है, इसके स्टाफ को इन्वेस्टिगेटिव रिपोर्टिंग के लिए मिला है।
एक्सप्लेनेटरी रिपोर्टिंग के लिए अटलांटिक को मिला है, द अटलांटिक को, ठीक है, द अटलांटिक के कैटलिन डेकर्सन हुए उनको मिला है। और लोकल रिपोर्टिंग के लिए मिला है मिसिसिपी टुडे को, ठीक है। ऐसे अवार्ड्स मिले। कुछ और भी मैं आपको दिखा रहा हूँ, जैसे जैसे देखो यहाँ पर पब्लिक सर्विस के लिए एसोसिएटेड प्रेस को दिया गया, जो कि मैंने बताया आपको। नेशनल और इंटरनेशनल ये दोनों भी बहुत पूछा जाता है। नेशनल रिपोर्टिंग के लिए कैरोलिन किचनर को मिला है, वाशिंगटन पोस्ट के हैं। और वहीं इंटरनेशनल रिपोर्टिंग के लिए द न्यूयॉर्क टाइम को मिला है इंटरनेशनल रिपोर्टिंग के लिए। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखिएगा। द न्यूयॉर्क टाइम ने यूक्रेन को अच्छे से कवर किया था यूक्रेन वार के दौरान, इसलिए इसको दिया गया है। इसके अलावा अगर बात करें साहित्य श्रेणी में, ये तो पत्रकारिता के श्रेणी में था। साहित्यिक श्रेणी में देखो फिक्शन में यहाँ पर जैसे मैंने आपको बताया ऑप्शन में ही अभी बारबारा किंग सॉल्वर हार्पर को, इनको डेमन कॉपर हेड के लिए दिया गया है, जो इनकी पुस्तक है। हरनान हरनान डियाज को मिला है, इनको इनके द्वारा जो ट्रस्ट लॉन्च किया गया था, ट्रस्ट नाम की बुक, उसके लिए दिया गया है। और ड्रामा के लिए सनाज टूसी द्वारा दिया गया है इंग्लिश के लिए। क्लियर। पुलित्जर पुरस्कार, इसकी शुरुआत दोस्तों 1917 से हुई। ये पत्रकारिता के क्षेत्र का अमेरिका का सबसे बड़ा पुरस्कार होता है और ये साहित्य क्षेत्र में भी दिया जाता है। अच्छा, एक चीज और आपके मन में ख्याल आ रहा होगा, ऐसे और भी पुरस्कार होंगे जो अपने अपने सेक्टर में सबसे बेस्ट होते होंगे, क्या उनके नाम आपको पता है? चलिए कुछ क्विकली रिवीजन करते हैं। वैसे लाइव क्लासेस में तो मैं आपको बहुत अच्छे से इसको कई बार बताया हुआ हूँ। देखो पुलित्जर पुरस्कार जो होता है ये तो हुआ पत्रकारिता का। ऐसे ही एक होता है प्रियजकर, प्रियजकर, ठीक है ना, प्रियजकर याद रखना, ये वास्तुकला का सबसे बड़ा पुरस्कार माना जाता है, वास्तुकला की कैटेगरी का। और पुलित्जर जो है, पुलित्जर जो है ये माना जाता है पत्रकारिता का कैटेगरी का, पत्रकारिता का। ऐसे ही होता है ऑस्कर। ऑस्कर आप सब जानते हो, ये सिनेमा का सबसे बड़ा, सिनेमा का सबसे बड़ा अवार्ड माना जाता है। ऐसे ही होता है ग्रैमी, और ग्रैमी जो होता है ये संगीत के क्षेत्र का सबसे बड़ा अवार्ड माना जाता है, संगीत के क्षेत्र का। फिर ऐसे ही होता है एबल, एबल पुरस्कार जो होता है ये मैथ का सबसे बड़ा पुरस्कार होता है। ऐसे ही होता है नोबेल, और नोबेल आप जानते हो ये छह क्षेत्रों का सबसे बड़ा पुरस्कार होता है। कौन कौन से हैं? जैसे जिसमें है फिजिक्स, जिसमें है केमिस्ट्री, जिसमें है मेडिकल, ठीक है, जिसमें है मेडिकल या मेडिसिन, और जिसमें है इकोनॉमी, इकोनॉमी के लिए भी दिया जाता है। उसके बाद यहाँ पर लिटरेचर के लिए भी दिया जाता है।
लिटरेचर के लिए, और एक होता है पीस के लिए दिया जाता है। ठीक है, तो इन छह क्षेत्रों में नोबेल पुरस्कार सबसे बड़ा होता है। इसके अलावा ऐसे ही एक पुरस्कार है रमन मैग्सेसे। रमन मैग्सेसे, रमन मैग्सेसे के दोस्तों इनको एशिया का नोबेल कहा जाता है। इस पुरस्कार को एशिया का नोबेल कहा जाता है और ये फिलीपींस सरकार के द्वारा दिया जाता है। क्लियर है? तो ये अवार्ड हैं, इनको आप याद रखेंगे। अगला, हाल ही में कहां पर हरे कृष्णा हेरिटेज टावर की आधारशिला रखी गई? तो हरे कृष्णा हेरिटेज टावर इसकी आधारशिला रखी गई है हैदराबाद में। हैदराबाद तेलंगाना की राजधानी है और तेलंगाना के जो सीएम हैं चंद्रशेखर राव, उन्होंने इसकी आधारशिला रखी है। आधारशिला रखने का मतलब कि अब यहाँ पर काम शुरू हो चुका है और उद्घाटन का मतलब होता है कि वो काम, वो प्रोजेक्ट बनकर कंप्लीट हो गया है। तो यहाँ पर काम शुरू हो चुका है हरे कृष्णा हेरिटेज टावर का, ठीक है, हैदराबाद में। ये 400 फीट ऊंचा एक एक प्रकार से समझो कि एक संरचना होगी जिसमें भगवान श्री कृष्ण की और साथ ही साथ श्री वेंकटेश्वर स्वामी की, इन दोनों जी की मूर्तियां होंगी, इन दोनों भगवान की मूर्तियां होंगी यहाँ पर इस टावर में, ठीक है। तो बेस को मिला करके टोटल 400 फीट की ऊंचाई का ये होगा। 200 करोड़ की लागत आने वाली है। तो हैदराबाद में ये बनाया जा रहा है। अब हैदराबाद तेलंगाना में है, तेलंगाना के बारे में आप थोड़ा सा जान लो। यहाँ पर देखोगे आप मैप में इंडिया के, ये रहा तेलंगाना। ये 2 जून 2014 को, 2 जून 2014 को आंध्र प्रदेश से अलग हुआ था और 29वां राज्य बना था। हालांकि बाद में जम्मू कश्मीर को दोस्तों जब से यूनियन टेरिटरी घोषित कर दिया गया, जम्मू कश्मीर और लद्दाख को राज्य का दर्जा हटाया गया, तब से फिर से राज्यों की संख्या हो गई 28 टोटल भारत में। लेकिन ये जब बना था तो वो 29वां राज्य बना था। तो तेलंगाना की राजधानी हैदराबाद, यहाँ के सीएम जो हैं ये हैं टीआरएस पार्टी से। हालांकि टीआरएस पार्टी का नाम अब बदल गया है, इसका नाम अब बीआरएस हो गया है, ठीक है। चुनाव आयोग ने बदलने की मंजूरी दे दी थी। टीआरएस पहले तेलंगाना राष्ट्र समिति था, अब भारत राष्ट्र समिति हो गया है ये। तमिलिसाई सौंदरराजन जी यहाँ की गवर्नर हैं। यहाँ पर झील की अगर बात करें तो हुसैन सागर, निजाम सागर, भद्रकाली झील है, श्रीशैलम टाइगर रिजर्व है। इसके अलावा चार मीनार, गोलकुंडा का किला, बिरला मंदिर, ये सभी प्रमुख चर्चित स्थल हैं। यहाँ पर अगर जिलों की संख्या की बात करें तो वो है 33। विधानसभा में 119 सीटें हैं, लोकसभा में 17 और राज्यसभा में 7 सीटें हैं तेलंगाना में। तेलंगाना का राजकीय पशु होता है चित्तीदार हिरण, राजकीय पक्षी होता है इंडियन रोलर और राजकीय पुष्प होता है टंगेडू। अगला, हाल ही में किसने स्टार्ट कार्यक्रम शुरू किया? तो स्टार्ट कार्यक्रम दोस्तों शुरू किया है इसरो ने। इसरो के द्वारा अभी स्टूडेंट्स को ट्रेनिंग देने के लिए एक स्टार्ट नाम से प्रोग्राम शुरू किया गया है। यहाँ पर देखिए द हिंदू का आर्टिकल है आपके सामने, ISRO to start online training programme for PG and the final year UG students.
जो पोस्ट ग्रेजुएट्स होंगे या जो फाइनल ईयर के अंडर ग्रेजुएट्स स्टूडेंट्स होंगे उनके लिए ये शुरू किया गया है, ठीक है। ये एक ट्रेनिंग प्रोग्राम है जो कि इसरो के द्वारा शुरू किया गया है। अब इसरो इसमें क्या करेगा, इसरो इसके तहत ना स्पेस साइंस और टेक्नोलॉजी के बारे में अवेयरनेस फैलाने के लिए एक ट्रेनिंग कार्यक्रम करेगा। तो इसमें स्नातकोत्तर या कहें कि पीजी के और स्नातक छात्र यानी कि जो ग्रेजुएट्स होंगे, ठीक है, पीजी मतलब पोस्ट ग्रेजुएट और ये ग्रेजुएट जो होंगे, ये दोनों के छात्र इसमें ऑनलाइन प्रशिक्षण का हिस्सा ले सकेंगे। इनको स्पेस साइंस, एरोनॉमी, ठीक है, और सूर्य पृथ्वी इंटरेक्शन, ये सारी चीजें, हीलियोफिजिक्स वगैरह इनको पढ़ाया जाएगा, जिससे आने वाली जो युवा पीढ़ी है वो हेल्प कर सके इसरो की इस सेक्टर में, ठीक है, इसमें शामिल होकर के। इसरो के बारे में अगर बात करें तो इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन भारत की ये गवर्नमेंट स्पेस एजेंसी है, ठीक है, गवर्नमेंटेड स्पेस एजेंसी है भारत की। प्राइवेट स्पेस एजेंसियां क्या आपको पता है भारत की कौन कौन सी हैं? देखिए दो मैं नाम बता रहा हूं, इनका नाम याद रखना, इन फ्यूचर बहुत ज्यादा नाम इसका आने वाला है चर्चे में। एक तो अग्निकुल एरोस्पेस, अग्निकुल एरोस्पेस इसका नाम याद रखना। एक स्काई रूट, स्काई रूट, ठीक है, स्काई रूट अगर आपको याद हो, देश का पहला प्राइवेट रॉकेट विक्रम वन का परीक्षण किया था, विक्रम वन का परीक्षण किया था, याद ही होगा आपको, ठीक है। ये पहला प्राइवेट, किसी प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन द्वारा लॉन्च किया गया ये था, ठीक है, रॉकेट था। एस सोमनाथ जी इसरो के अध्यक्ष हैं, बेंगलुरु में हेडक्वार्टर है। 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर को इसरो की स्थापना हुई थी। अगला, श्रीलंका के पर्यटन प्राधिकरण के आंकड़ों के अनुसार श्रीलंका के पर्यटन क्षेत्र में भारत का स्थान कौन सा है? तो श्रीलंका की तरफ से अभी पर्यटन प्राधिकरण के आंकड़े आए और इसमें बताया गया कि श्रीलंका में पर्यटन के लिए सबसे ज्यादा जो आए व्यक्ति घूमने वो रहे भारत के, तो भारत इसमें रहा टॉप पर। यहाँ पर देखिए रिपोर्ट है, Sri Lanka's tourism industry is on boom with over 1.25 lakh tourist arrival recorded in March 2023। Actually में ना जब अभी जब इसमें क्राइसिस आई थी श्रीलंका में, तो उसके पीछे का कारण यही था टूरिज्म। श्रीलंका जो है ये टूरिज्म पर ही बेस्ड है पूरा, और कोविड की वजह से टूरिज्म हो नहीं पाया था उन दिनों में, और इसी वजह से जो श्रीलंका है इसका फॉरेक्स रिजर्व जो है बिल्कुल खाली हो गया था। महंगाई लगातार बढ़ती जा रही थी और सरकार भी इनस्टेबल थी, इस वजह से वहां पर ऐसी स्थिति आ गई है, आ गई थी एक टाइम के लिए कि वहां पर राष्ट्रपति को अपना देश छोड़कर भागना पड़ा था। लोग जो है, आम जनता जो है वो राष्ट्रपति भवन को कब्जा कर ली थी, जाकर स्विमिंग पूल वगैरह में नहा रही थी। श्रीलंका बहुत बड़े फाइनेंशियल क्राइसिस से जूझ रहा था, तो उसके पीछे का कारण यही था कि टूरिज्म नहीं हो पा रहा था, क्योंकि टूरिज्म पर ही यहाँ पर बेस्ड है पूरा। लेकिन अब वही टूरिज्म देखो फिर से अब बढ़ना शुरू हो चुका है, और बढ़ने में देखो सबसे बड़ा योगदान इंडिया का रहा है। इंडिया में इसमें बताया गया कि पिछले महीने ही लगभग बीस हजार भारतीय पर्यटक श्रीलंका पहुंचे थे।
सबसे ज्यादा भारतीय पर्यटक ही जाए गए और एक रिकॉर्ड बना दी। इससे पहले रसिया के पर्यटक गए थे। अक्टूबर 2022 से मार्च 2023 तक सबसे ज्यादा रूस के लोग जो है श्रीलंका को विजिट किए थे। श्रीलंका के बारे में बात करें तो इसकी दो ऑफिशियल लैंग्वेजेस हैं, सिंहल और तमिल। तो वर्ल्ड मैप में अगर आप देखोगे तो ये रहा अपना प्यारा भारत, यहाँ से ही सबसे नीचे आ जाओ भारत के, तो यहीं पर आपको दिखेगा हिंद महासागर का मोती। क्या फिर से हिंद महासागर का मोती या कहें पूर्व का मोती, दोनों के नाम से जाना जाता है श्रीलंका। ठीक है, कोलंबो और श्री जयवर्धनेपुरा कोट्टी, ये दोनों ही इसकी कैपिटल है श्रीलंका की। और इसके प्राइम मिनिस्टर हैं कौन? इसके प्राइम मिनिस्टर हैं दिनेश गुणवर्धना और यहाँ के प्रेसिडेंट हैं रोनिल विक्रमसिंघे। यहाँ की करेंसी क्या होती है? श्रीलंकाई रुपया। क्लियर, आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन। हाल ही में किसके द्वारा लिखी गई पुस्तक Draupadi Murmu from tribal hinterlands to Raisina hills, इसका किसने विमोचन किया? तो ये पुस्तक लिखा है दोस्तों कस्तूरी रे ने और अभी हाल ही में इस पुस्तक का विमोचन किया गया। ये हमारी जो प्रेसिडेंट है ना, पंद्रहवें नंबर की प्रेसिडेंट द्रौपदी मुर्मू जी, इनके ऊपर लिखा गया है ये पुस्तक। ठीक है, Draupadi Murmu from tribal hinterland to Raisina hill. Raisina hill अगर आपको पता हो, ये राष्ट्रपति भवन का लोकेशन है। जो राष्ट्रपति भवन है ना, भारत का राष्ट्रपति भवन है दिल्ली में, तो वो उसका जो लोकेशन है वो है रायसीना हिल। ठीक है, तो उसे कहते हैं। तो यहाँ पर कस्तूरी राय के द्वारा ये पुस्तक लिखी गई है द्रौपदी मुर्मू जी के बारे में। द्रौपदी मुर्मू जी की स्ट्रगल, ये इनके बचपन की कहानी पूरा कि कैसे ये एक ट्राइबल क्षेत्र से, अगर आपको पता हो, ये एक ट्राइबल कम्युनिटी से आती हैं द्रौपदी मुर्मू जी। उड़ीसा के मयूरभंज जिले में इनका जन्म हुआ था, एक छोटे से गांव में। वहां से ये धीरे धीरे भारत का पहला नागरिक बनने तक का इनका जो भी सफर रहा है उसको इस पुस्तक में इन्होंने लिखा है, कस्तूरी रेन। आज के टाइम पर द्रौपदी मुर्मू जी भारत की पंद्रहवीं राष्ट्रपति हैं। झारखंड की ये राज्यपाल रह चुकी हैं इससे पहले। ठीक है, पिछले राष्ट्रपति थे रामनाथ कोविंद जी। रामनाथ कोविंद जी वो बिहार के राज्यपाल रह चुके थे। ठीक है ना, बिहार के राज्यपाल रह चुके थे और यूपी के रहने वाले थे। यहाँ पर देखो ये उड़ीसा की उड़ीसा की रहने वाली थी और झारखंड की राज्यपाल रह चुके थे। अच्छा, एक इंटरेस्टिंग कंडीशन मैं आपको बताने जा रहा हूँ। देखो, अगर आप भारत का नागरिक बनते हो, मतलब भारत का नागरिक तो वो तो बात की बात है, अगर आपको राज्यपाल बनाया जाता है ना किसी राज्य का, तो ये देखा जाता है कि आप उस राज्य के ना हो नागरिक। ठीक है, मतलब जैसे आप यूपी के हो तो आपको यूपी का कभी राज्यपाल नहीं बनाया जाएगा। यूपी को छोड़ करके बाकी हर एक राज्य का राज्यपाल बनाया जा सकता है आपको। तो ऐसे द्रौपदी मुर्मू जी उड़ीसा की थी, तो उड़ीसा का राज्यपाल इनको नहीं बनाया गया, ये झारखंड की थी और आगे चल करके अब राष्ट्रपति बने। रामनाथ कोविंद जी ये यूपी के थे, बिहार के राज्यपाल बने और आगे चल करके ये प्रेसिडेंट बने। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि कोई जो राज्यपाल बनता है आगे चल करके वो राष्ट्रपति बनता है, नहीं, ये तो बाद में चुनाव पर और सरकार पर डिपेंड करता है कि किसको बनाया जाता है।
एक यहाँ पर मैंने राज्यपाल की कंडीशन आपको बताई है। आगे देखते हैं, हाल ही में कहाँ पर बयालीसवां आसियान शिखर सम्मेलन आयोजित किया गया? तो दोस्तों अभी हाल ही में इंडोनेशिया में आयोजित हुआ बयालीसवां आसियान शिखर सम्मेलन। आसियान यानी association of South East Asian nation, South East Asian nation का ये बयालीसवां संस्करण था, ये सबमिट हुआ, ये शिखर सम्मेलन हुआ। यहाँ पर देख पाओगे Cambodian PM to attend forty second ASEAN summit. Actually में कंबोडिया भी आसियान का सदस्य है, तो ये इंडोनेशिया में ये आयोजित हो रहा है, इसलिए ये भी इसमें हिस्सा ले रहे हैं। जकार्ता इंडोनेशिया में ये हुआ। ASEAN affairs epicentre of growth ये रखा गया था थीम, थीम थी इसकी, ठीक है, आसियान की। ये दोस्तों एक साउथ ईस्ट एशियन नेशंस का ग्रुप है। यहाँ पर जैसे इमेज में आप देख पा रहे हो साउथ ईस्ट एशियन नेशन में कौन-कौन से देश आ रहे हैं, नाम भी यहाँ पर लिख रखा है मैंने, Brunei, Cambodia, Thailand, Myanmar, Indonesia, Malaysia, Laos, Philippines, Vietnam, Singapore, ये सभी देश आते हैं इसमें association of South East Asian nation में। तो उन्नीस सौ सड़सठ में इसकी स्थापना हुई थी, जकार्ता में ही इसका हेडक्वार्टर है और अभी अध्यक्षता भी जकार्ता ही कर रहा है। अगला अगला क्वेश्चन है, भारत की पहली हाई स्पीड रेल लाइन का निर्माण कहां पर किया जा रहा है? तो इसका निर्माण दोस्तों मुंबई और अहमदाबाद के बीच में किया जा रहा है। यहाँ पर देखेंगे आप, national high speed rail corporation limited के द्वारा ये प्रोजेक्ट बनाया जा रहा है और ये वही प्रोजेक्ट है जिस पर चलेगी बुलेट ट्रेन, जिस पर चलेगी बुलेट ट्रेन और जो अहमदाबाद को मुंबई शहर से जोड़ेगी। और ये जोड़ने की वजह से अगर ये जब बन जाएगा, कॉरिडोर पूरा हो जाएगा, तो छः घंटे पैंतीस मिनट की जो दूरी है वो केवल एक घंटे अट्ठावन मिनट में पूरी हो सकेगी, ठीक है। तो दोनों शहरों के बीच में कनेक्टिविटी जो होगी। National high speed rail corporation limited के द्वारा जापान की मदद से, जापानी गवर्नमेंट ने इसमें काफी ज्यादा इन्वेस्टमेंट किया है, एक दशमलव एक लाख करोड़ रुपए का, तो उसकी मदद से ये कॉरिडोर बनाया जा रहा है। इसी पर बुलेट ट्रेन चलाई जाएगी, Mumbai Ahmedabad high speed rail corridor होगा और ये भारत की पहली हाई स्पीड रेल लाइन बनने वाली है। तो ये किन दो शहरों को जोड़ेगी? मुंबई और अहमदाबाद को। आगे, हाल ही में आयोजित एशियाई भारोत्तोलन चैंपियनशिप में भारत ने कुल कितने मेडल जीते? तो एशियाई भारोत्तोलन चैंपियनशिप 2023 ये आयोजित हुआ दोस्तों दक्षिण कोरिया में और इसमें भारत ने मेडल जीते हैं तीन, तीन के तीनों ही सिल्वर रहे हैं और ये तीनों केवल दो खिलाड़ियों के द्वारा ही जीते गए हैं मेडल। यहाँ पर आप आर्टिकल देख पाओगे, एशियन वेट लिफ्टिंग चैंपियनशिप 2023, इसमें बिंदिया रानी देवी जो हैं इन्होंने दो सिल्वर मेडल जीता हुआ है विमेंस की एक पचपन किलोग्राम की कैटेगरी में, और वहीं जेरेमी लालरिन नुंगा जो हैं इन्होंने सड़सठ किलोग्राम की कैटेगरी में जीता हुआ है पुरुषों में, ठीक है। तो ये दक्षिण कोरिया के जिंजू में आयोजित हुआ एशियाई भारोत्तोलन चैंपियनशिप, इसमें तीन मेडल आए और तीन ही जो थे वो तीनों सिल्वर ही मेडल थे, ठीक है। अभी हालांकि आयोजन तो अभी तक तेरह मई तक ये चलने वाला है इस टूर्नामेंट का, लेकिन अब चूंकि भारत का कोई दावेदार है नहीं, इस वजह से समझो अब तीन ही मेडल पर फिक्स रहेगा इंडिया का, ठीक है। जितने भी भारत के जो दावेदार थे वो उनका इवेंट हो चुका है अब, ठीक है। वेट लिफ्टिंग में ये आया है।
अगला, चेन्नई और ओडिशा में भयंकर तबाही मचाने वाला चक्रवात मोका कहाँ से उठा है? तो मोका नाम का चक्रवाती तूफान ये उठा है दोस्तों बंगाल की खाड़ी से। अभी मौसम विभाग ने अलर्ट जारी करके बताया है कि देखो मोका नाम का तूफान आ रहा है और इससे तेज हवाएं भी चलेंगी और तटीय इलाकों में थोड़ा सा नुकसान भी हो सकता है क्योंकि ये अगले दो दिनों में तबाही मचाने वाला है, ठीक है, नेक्स्ट टू डेज में। तो मोचा या मोका नाम होगा इसका। देखो इसको नाम दिया है यमन ने, यमन एक देश है उसके द्वारा ये नाम दिया गया है, ठीक है, मोचा। और नाम कैसे दिया जाता है ये भी मैंने आपको बताया हुआ है, अभी मैं फिर से दिखाता हूँ। पहले आप मोचा या मोका का जो है अर्थ है इसको समझ लो। ये यमन का एक शहर है मोका या मोखा जिसे कहा जाता है, उसी के नाम से, उसी के नाम से यमन ने ये नाम सजेस्ट किया हुआ था, जो कि काफ़ी उद्योग के लिए ये प्रसिद्ध होता है, काफ़ी मतलब कहवा। तो यमन ने ये नाम दिया है, ये आपसे पूछा जाएगा कहाँ से उठा, बंगाल की खाड़ी से। क्लियर। अब बात करते हैं नाम कैसे रखे जाते हैं। तो देखो दोस्तों क्या है कि नाम रखने के लिए ना लिस्ट बहुत पहले दे दी जाती है और उस लिस्ट में ऑलरेडी नाम फिक्स रहते हैं, ठीक है। नाम इसलिए दिए जाते हैं जिससे इन फ्यूचर में कौन सा तूफान कब आया रहा था, ठीक है, उसका रिकॉर्ड रहे, ठीक है, उसका रिकॉर्ड रहे और वो कितनी तीव्रता का था, कितना इंटेंसिटी का था, कितना ज़्यादा नुकसान पहुंचाया था। अब दूसरा वाला अगर वैसे ही सिमिलर कोई केस होता है, सिमिलर कोई तूफान उठता है, तो वो उसका प्रभाव कितनी दूर तक रहेगा, ये एक अंदाजा लगाया जा सकता है। साथ ही साथ में हम लोग एक रिकॉर्ड भी रख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर देखो लिस्ट पहले से ही दी गई थी, तो ये देशों की लिस्ट है, देशों के नाम है जिन्होंने अपना अपना नाम दिया है। इन्होंने अपना अपना देखो ये ये यहाँ से लेकर के यहाँ तक का जो नाम है ये बांग्लादेश ने दिया है। इसके बाद इधर देखो इंडिया ने इतना नाम दिया है, फिर ऐसे ऐसे करके दिया है। तो यहाँ पर देखो सबसे लास्ट में यमन दिखेगा, इसने मोचा जो नाम दिया था इसको लिया गया है। अब ये लिस्ट का जो नाम चलता है ना बिल्कुल ऐसे अल्फाबेटिकल ऑर्डर में चलता है, यानी पिछला जो तूफान था उसका नाम मॉन्ड्यूस था, उससे पहले सितरंग, फिर आसानी, जवाद, ऐसे ऐसे। तो अब अगला तूफान कौन सा होगा, तो देखो यहाँ पर मोचा हो गया है, अब अगला तूफान के लिए लिस्ट टू से शुरू होगा। तो इसमें बिपराजय जो है ये बांग्लादेश ने नाम दिया है, ये आएगा इस नाम से तूफान। फिर उसके बाद तेज नाम का तूफान आएगा जिसको भारत नाम दिया है, ठीक है। यहाँ पर भी ये अल्फाबेट ऑर्डर में है, इसको ध्यान रखिएगा। ये तेरह देश जो हैं ये भारत वाले ग्रुप में हिस्सा है और इन्हीं के द्वारा ये तेरह तेरह नाम दिए गए हैं। तो यानी टोटल वन सिक्स नाइन जो है ये नाम ऑलरेडी डिसाइडेड है। क्लियर है बिल्कुल। अगला क्वेश्चन, किस राज्य में लिथियम का बहुत बड़ा भंडार पाया गया है? तो दोस्तों अभी हाल ही में लिथियम का एक और भंडार मिला है और ये वाला जो है ना ये बताया जा रहा है कि ये जम्मू कश्मीर में जो भंडार मिला था उससे भी बड़ा है और ये पाया गया है राजस्थान में।
राजस्थान के नागौर जिले में ये देखने को मिला है लिथियम का भंडार। हालांकि एग्जैक्ट अभी नहीं पता चला है कि कितना है ये, लेकिन इतना जरूर कहा गया है कि अकेले केवल राजस्थान के लिथियम भंडार से ना भारत की 80% जो डिमांड है लिथियम की वो पूरी की जा सकती है। समझ लो इतना बड़ा भंडार ये पाया गया है। तो आने वाले समय में भारत की जो इलेक्ट्रिक पावर है वो लगातार बढ़ने वाली है और दुनिया पूरा इंडिया की तरफ देखेगी ई व्हीकल्स के, के लिए, ठीक है, बैटरीज के लिए, क्योंकि लिथियम का बहुत ज्यादा यूज होता है बैटरी बनाने में। तो ये राजस्थान के डेगना में पाया गया है, नागौर जिले में जो कि पड़ता है। 80% की मांग की पूर्ति अकेले ये कर सकता है राजस्थान में जो पाया गया है। राजस्थान में ही दोस्तों डेगना में 1914 में टंगस्टन खनिज की खोज की गई थी, ठीक है, एक पहाड़ी क्षेत्र है और यहाँ पर पहले टंगस्टन की खोज की गई थी और अब देखो लिथियम का भंडार मिला है। अभी फरवरी में जम्मू कश्मीर में 5.9 मिलियन टन का लिथियम भंडार पाया गया था। लिथियम बेसिकली अगर आप आवर्त सारणी में देखोगे तो तीसरे नंबर पर आता है, ठीक है, तीन परमाणु क्रमांक वाला। तो सबसे सबसे हल्का ये धातु होता है, सबसे हल्की और मुलायम धातु होती है ये। इसका उपयोग बैटरी बनाने में, चार्जेबल बैटरी बनाने में किया जाता है, जो कि मोबाइल, लैपटॉप, इलेक्ट्रिक व्हीकल्स सब जगह यूज होता है। अभी तक अगर बात करें तो दुनिया में 47% लिथियम के साथ अकेले ऑस्ट्रेलिया में सबसे ज्यादा उत्पादन होता रहा है। वहीं चिली और चाइना भी दुनिया में प्रमुख लिथियम उत्पादन वाले देशों में रहा है, लेकिन इस खोज की वजह से इंडिया का भी स्थान जरूर इनमें से शामिल जरूर होगा, ठीक है। तो राजस्थान में ये पाया गया है, इसको ध्यान रखिएगा, लिथियम का भंडार। ओके, राजस्थान यहाँ पर देखो आप, भारत का सबसे बड़ा राज्य है, जयपुर इसकी राजधानी है। राजकीय पशु है ऊंट, राजकीय पक्षी है गोंडावण, राजकीय पुष्प है रोहिड़ा। क्लियर। अब ये तो थे आज के दिन के टॉप टेन Current Affairs के क्वेश्चंस। आई होप आपको वीडियो आई होगी पसंद। दोस्तों लास्ट डे का क्वेश्चन की बात करते हैं जो मैंने कल पूछा था आपसे। भारत और पाकिस्तान ये एससीओ के मेंबर कब बने? तो सन 2017 में बने थे। एससीओ 2001 में स्थापित हुआ था, लेकिन भारत और पाकिस्तान 2017 में जुड़े थे। वहीं नीरज चोपड़ा पद्मश्री से सम्मानित हो चुके हैं। निम्न में से किस पुरस्कार से सम्मानित किया गया था, ये पूछा गया है कि 2022 में किससे सम्मानित किया गया था। 2022 में इनको पद्मश्री दिया गया था, ठीक है। इसके अलावा मेजर ध्यानचंद खेल रत्न भी इनको मिल चुका है, लेकिन 2021 में मिला था। चलिए, तो आज आपको क्या बताना है? आज आपको बताना है दोस्तों, मैड्रिड ओपन के महिला एकल का खिताब किसने जीता था, ये इंपॉर्टेंट है, याद रखना, कल बताया था मैंने। इसके अलावा किस जनजाति का संबंध मेघालय राज्य से है, ये भी बता दीजिएगा। दोनों क्वेश्चंस के बारे में जो भी पता हो उसको डिटेल में जरूर आंसर करना। हमारी ई बुक वगैरह अगर आप लेना चाहते हो तो वो भी ले सकते हो, हमारे क्वालिटी कोर्सेज लेना चाहते हो तो वो भी आप ज्वाइन कर सकते हो। चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद यहाँ तक जुड़ने के लिए। मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।